हलो फ्रेंट्स तो मैं PHP framework के बारे में बात करने बाला हूँ तो जैसा कि आपको पता है कि कई सारे framework available है market में PHP में और आपको उसमें correct जो है framework जो आपके requirement को suit करेगा वो find out करना बहुत tough हो जाता है हाँ अगर content management की बारे में बात करने तो definitely wordpress या drupal दोनों में से कोई भी आप select कर सकते हैं और मैं recommend करूंगा कि आपको wordpress लेना चाहिए क्योंकि wordpress का ecosystem और plugin इतने सारे available है market में कि आपको किसी भी तरह का कोई भी कठेनाई का सामना करना नहीं पड़ेगा तो definitely no doubt बहुत सारे जो इंडिया में government site होते हैं जो drupal में बनते हैं डूपल काफी ज़्यादा पाउरफूल है और कई सारे medium और small level company और even MNC में भी डूपल का इस्तमाल होता है बट मैं आपको रिकॉमेंट करूंगा कि आपको करना चाहिए डूपल और जो है वर्डप्रेस सीखना चाहिए क्योंकि यह content management system के लिए काफी ज़्यादा पाउरफूल है और दूसरा जो web development और कुछ complex application के लिए जो जो framework है उसमें बहुत सारे framework आ जाते हैं for example gent हो गया लारावेल हो गया कोडिंग नेटर हो गया और सिंफोनी इस टाइप के PHP कई सारे framework available है PHP में बट मैं आपको suggest करूंगा कि इसमें सबसे जो बहुतरी है आज के date में ओ है लारावेल आपको लारावेल हैं select करना चाहिए यह मेरा personal opinion है जो मैं feel करता हूँ यह जितने भी कोडिंग नेटर जेंट और सिंफोनी है नो डाउट powerful है बट लारावेल का जो support मिलता है न और जो ओ जो प्रोवाइट करता है खुछ लोग का तो यह भी मानना है कि प्रोवाइट की वज़े से जो जो है जो कंप्लेक्स इंटरप्राइज लेवल के application जो बनते हैं ओ जो है लारावेल में बनते हैं और प्रोवाइट करता है फीचर काफी ज्यादा बेहतरीन होता है तो डिफिनेटली जो है आप लारा वेल सीख सकते हैं लारा वेल टॉप च्वाइस होगा आपके लिए अगर कॉंटेंट मेंगेजमेंट जो कैसे जो प्रोवाइड करता है और कुकीज मैनेजमेंट जो है वह काफी ज्यादा बेहतरीन है बट इस्टिल जो मैं आपको रिकोमेंट करूंगा कि आप जो है अगें वृटप्रेस की तरफ जा सकतें उकमर्स की तरफ तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि PHP जो है सेशन और कुकी को काफी अच्छे से हैंडल करता है और उसका जो सेशन है ना कि जो है नेक्स्ट का आने वाले कंजीक्यूटी पेज में भी सेशन एक्टीव रहता है और यूजर को लॉग इन रखता है काफी ज्यादा पाउरफ सिखने के लिए PHP तो definitely WordPress सीख सकते हैं और Laravel सीख सकते हैं तो definitely यह दुनों में से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं यह बहुत है इन्पॉर्टेंट है So I hope कि आपको यह समझ में आ गया होगा फिर भी किसी प्रकार का अगा डाउट है तो आप कोमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं Thank you, thank you for watching